जै श्री कृष्णा बारवा अध्याय इस प्रकार भगवान के वचनों को सुनकर अर्चुन बोले है मनमोहन जो अनन्य प्रेमी भगजन इस पुर्वोत प्रकार से निरंतर आपके भजन ध्यान में लगे हुए आप सगुण रूप परमेश्वर को अती श्रेश्ट भाव से और जो अभिनाशी सचिदानन गन निराकार को ही उपासते हैं उन दोनों प्रकार के भगतों में अती उत्तम योगवेता कौन है इस प्रकार अर्जुन के पूछने पर श्री भगवान बोले है अर्जुन मेरे में मन को एकाग्र करके निरंतर मेरे बचन ध्यान में लगे अर्थात उनको मैं अती श्रेष्ट मानता हूं और जो पुरुष इंद्रियों के समुदाय को अच्छे प्रकार वश्च में करके मन बुद्धी से परे सर्व्यापी अकत्निये स्वरूप और सदा एकरस रहने वाले नित्य अचल निराकार अविनाशी सचिदानन गन ब्रह ब्रह्म को निरंतर एक ही बाव से ध्यान करते हुए उपासते हैं वे संपूर्ण बूतों के हित में रत हुए और सब में समान बाव वाले योगी भी मेरे को ही प्राप्त होते हैं किन्तों सचिदानन गन निराकार ब्रहम में आसत हुए चित वाले पुरुशों के साधन में केश अर्थात परिश्रम विशेश है क्योंकि देहा बिमानियों से अव्यक्त विश्यक गती दुख पूर्वक प्रात की जाती है अर्था जब तक शरीन में अभिमान रहता है तब तक शुद सचिदानन गन निराकार ब्रहम में स्थित होना कठिन है और जो मेरे प्रायन हुए भगजन संपून कर्मों को मेरे में अरपन करके मुझ सहगुण परमेश्वर को ही तेल धारा के सद्रश अनन्य ध्यान योग स निरंतर चिंतन करते हुए भजते हैं हे अर्जुन उन मेरे चित को लगाने वाले प्रेमी बक्तो का मैं शीकरी मृत्यू रूप संसार समुंद्र से उद्दार करने वाला होता हूँ इसलिए हे अर्जुन तू मेरे में मन को लगा और मेरे में ही बुद्धी को लगा इसके उपरान तू मेरे में ही निवास करेगा अर्थात मेरे को ही प्राप्त होगा इसमें कुछ भी संशय नहीं है यदि तू मन को मेरे में अचल स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो केवल मेरे लिए कर्म करने के ही परायण हो इस प्रकार मेरे अर्थ कर्मों को करता हुआ भी मेरी प्राप्ती रूप सिद्धी को ही प्राप्त होगा और यदि इसको भी करने के लिए असमर्थ है तो जीते हुए मनवाला और मेरी प्राप्ती रूप योग के शरण हुआ सब कर कर्मों के फल का मेरे लिए त्याग कर क्योंकि मर्म को न जानकर किये हुए अभ्यास से परोक्ष ग्यान श्रेष्ट है और परोक्ष ग्यान से मुझ परमेश्वर के स्वरूप का ध्यान श्रेष्ट है तथा ध्यान से भी सब कर्मों के फल का मेरे लिए त्याग करना श्रेष् इस प्रकार शान्ती को प्राप्त हुआ जो पुरुष सब भूतों में दुवेश भाव से रहित एवं सुआर्थ रहित सबका प्रेमी और हेतु रहित द्यालू है तथा मम्ता से रहित एवं एहंकार से रहित सुख दुखो की प्राप्ती में सम और शमावान है अर्थात अपराद करने वालों को भी अभै देने वाला है तथा जो ध्यान योग में युक्त हुआ निरंतर लावानी में संतुष्ठ है तथा मन और इंद्रियो सईद शरीर को वश्मे किये हुए मेरे में दृण निश्य वाला है और मेरे में अरपण किये हुए मन बुद्धी वाला मेरा भक्त मेरे को प्रीय है जिससे कोई भी जीव उद्वेग को प्राप नहीं होता है और जो स्वेम भी किसी जीव से उद्वेग को प्राप नहीं होता है तथा जो हर्ष, अमर्ष, भै और उद्वेग आदी को से रहित है वह भक्त मेरे को प्रिये है जो पुरुष अकाड शा से रहित है तथा बाहर वीतर से शुद और चतुर है अर्थात जिस काम के लिए आया था उसको पूरा कर चुका है एवं पशपात से रहित हुआ दुखो से चूटा हुआ है और वह सर्व आरंभो का त्यागी अर्थात मन वानी और शरी द्वारा प् करतापन के अभिमान का त्यागी मेरा भक्त मेरे को प्रिये है जो ना कभी हर्चित होता है ना दुवेश करता है ना सोश करता है ना कामना करता है तथा जो शुब और अशुब संपूर्ण कर्मों के फल का त्यागी है वह भक्ती युक्त पुरुष मेरे को प्रिये है जो शत्रूम, मित्र में और मान अपमान में सम है, तथा सरदी, गर्मी, और सुक, दुखा दी, द्वंद्यों में सम है, और सबसंसार में आसकती से रहित है, तथा जो निंदा, स्तूति को समान समझने वाला, और मनन्चील है अर्थात ईशवर के सरूप का निरंतर मनन करने वाला है एवं जिस प्रकार से भी शरीर का निर्वाहा होने में सदा ही संतुष्ट है और रहने के स्थान में मम्ता से रहित है वह स्तिर बुद्धी वाला भक्तिमान पुरुष मेरे को प्रिय है और जो मेरे परायन हुए अर्थात मेरे को परम आशे और परम गती एवं सबका आत्म स्वरूप और सबके परे परम पूचे समझकर विशुद प्रेम से मेरी प्राप्ति के लिए ततपर हुए श्रता युक पुरुष इस उपर कहे हुए धर्माय अम्रित को निश्काम भाव से सेवन करते हैं वे भक्त मेरे को अतीशे प्रिये हैं बोलिये कृष्ण भगवान की जय हो राधे राधे